नमस्कार मैं हरी शंकर व्यास भारत में हिंदू राजनेति का यह कमाल है और घजब का कमाल है भाजबा और संग परिवार में धर्म के आधार पर हिंदूओं को गोलबंद किया तथा सत्ता पकाई नरेंद्र मोदी हिंदू हर्दय समराट बने को लेकिन प्रधान मंतरी बनने के बाद उन्होंने अपने आपको पिछडी जाती का जतलाने के लिए हर तरह के डायलोग बोले तो हिंदूओं में आरक्षण की भूग तथा जातिय दुराव भी बनने दिया और बनाया अपने केबिनेट के जातिय चरित्र वे हिस्सेदारी में जातियों का हिसाब का धिंडोरा पिटा जातिय पहचान को हवा दी हिंदूओं में ये होड बनवा दी कि वे समाज में अपनी जाती के आरक्षण के लिए नीचे पाइदान पर गिरते जाए पूरा हिंदू समाज मानों दलित और आदिवासी जैसा बनने की होड में समाज और जातियों का ये भहुत ही अजीब व्यवार है इसलिए आज के मेरे विचार का ये सिर्चक है भारत में क्यों सब पिछडा दलित तथा आदिवासी बनना चाते हैं वैसे जातिय को लेकर भारत में बहुत कुछ लिखा गया है समाज सास्त्री एमेन स्रीनिवास से लेकर समाजवादी चिंतक सचिदानंद सिना तक ने इस पर बहुत विस्तार से लिखा है ये दोनों मानते रहे हैं कि प्राचीन भारत से लेकर अभी तक जातियों में बड़ी गती सीलता रही है मतलब आज कोई व्यक्ति जिस जाती में हैं तो जरूरी नहीं है कि बड़सों पहले उसके पूरवज उसी जाती में रहे हो दुनिया के किसी भी दूसरे देश के मुकाबले भारत में जाती के गतीशीलता ज्यादा रही है समाज के जातिये रचना बदलती गई इंदू समाज में जाती के रूड तथा बंद प्रकृति के बावजूद भारत में और उसके समाज में परिवर्तन लगातार बहुत हुए है एमेन स्री निवास ने इसे समाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तन के एक प्रक्रिया के तोर पर रेखांकित किया था उन्होंने जो आजादी के पांच साल बाद ही ये सिद्धान्त दिया था कि संस्कृति करण और पश्चिमी करण की वज़े से नीची जाती का कोई व्यक्ति सिर्फ दो या तीन पीडी में सामाजिक पदनुक्रम में उपर की पोजिशन में पहुच सकता है मतलब उन्होंने समाज में नीचे से उपर उठने का सहज विकास संभव बताया था ऐसा नहीं है कि जाती की गतीशिलता सिर्फ सामाजिक तथा सांस्कृतिक प्रक्रिया का नतीजा थी प्राचीर और मध्यकाल में हुए अंगिनत युद्धों में जाय और पराजय ने भी इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाया था लड़ाई जीतने वाले विजेता सामाजिक स्टेटर्स में पदुनक करम में उपड़ बढ़ते गए है एक समाई ऐसा भी था जब सामाजिक सीडियो में यानि सोशल हैरकी में उपड़ जाने की होड थी लेकिन अब सामाजिक व्यवस्ता में नीचे की ओर जाने की होड लगी है पदुनक्रम नीचे का हासिल करने की होड है जातिया इस बात के लिए लड़ रही है कि उनको दलित या आदिवासी बनाया जाए ऐसा लग रहा है कि सामाजिक और सांस्कृतिक प्रक्रिया का चक्र उल्टा गूमने लगा है जिस व्यवस्ता में सबको उपर की ओर बढ़ना था वहां सब सामुई कृप से नीचे की ओर जाने की होड में है क्या ऐसा हो सकता है कि सामाजिक विवस्ता में नीचे के पायदान पर पहुचकर उच्चा हो जाया जाय? हो सकते हैं क्या उच्चे? पिछडे क्या अगड़े अपने आप बन जाएंगे? सवाल है एसी सोच सामाजिक विवस्ता में बदलाव का प्रतीक है? या फिर राजनितिक बदलाव या राजनितिक के कारण है पिछले कुछ समय से देश में जाती आधारिक राजनिती लगातार बढ़ी है आबादी के अनुपात में पिछडी जातियों का प्रतिनित भी धीरे धीरे बढ़ा है एक तरफ राजनिती में पिछडी जातियों का वर्चस बना है तो दूसरी तरफ देश के बड़ी आबादी सामाजिक वे आर्थिक इस्तर पर एक बराबर के इस्तर पर पहुची है। अपनी पिछडी जाति की पहचान बताने लगे है और इस वज़े से पिछडा, अती पिछडा, दलित या आदिवासी बनने की पूरे समाज में होड मची है। पिछले दिनों सामाजिक न्याय पर एक दिन के सेमिनार में तमिल नाडू के मुख्यमंतरी M.K. स्टालीन ने इसका विरोत करते होए कहा था कि कोई गरीब आदमी अमीर बन सकता है या अमीर आदमी अपनी अमीरी छिपा कर गरीब बना रह सकता है। लेकिन पिछडी वे दलित जातियों की पैचान हमेशा उनके साथ रहती है। इस आधार पर वे यह साबित करना चाते थे कि आरक्षण का आधार सिर्फ सामाजिक और सेक्षणिक पिछड़ा फनी होना चाहिए। सविधान ने सामाजिक पिछड़े पन को ही दूर करने के लिए आरक्षण का प्रावदान किया था। लेकिन अब हकीकत में क्या हो रहा है। जातियों में सामाजिक हैसियत में उपर उठने की बजाए नीचे जाने की होड़ है। जो अगडी जाती में है उसे पिछडी जाती में जाना है जो पिछडी जाती में उसे दलित या आदिवसी सम्हू में शामिल होना है अंग्रेजों के जमाने में जो जातिया दलित या आदिवसी समूम में से निकाल कर OBC स्रेणी में डाली गई थी उनको वापस उसी समूम में जाना है ऐसा इसलिए है क्योंकि उनको लग रहा है कि दलित या आदिवसी समूम में अब भी सामाजिक तथा सेक्षणिक चेतना का बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है। इसलिए उनको जो आरक्षण या रिजर्वेशन मिल रहा है उसका लाव लेने वालों की संख्या कम है। उस समू में शामिल हो जाने पर आरक्षण की सुविदा मिलने की ज़्यादा संभावना बनेगी। शामिल होने के लिए आंदोलन कर रहा है। मनिपूर में बहु संख्यक मेती आदिवासी बनने के लिए आंदोलन कर रहा है। ऐसे ही बिहार और उत्तर परदेश के कुर्मी से मिलते जुलते जारखण और पस्चिम बंगाल के कुडमी लोग हैं वे अनुसुचित जन जाती में शामिल होने के लिए आदोलन कर रहे हैं। अप्रेल में इन्होंने कोई चार दिन तक बिहार, जारखण और पश्चिम बंगाल के कई इलाकों में सडक वे ट्रेन परिवन को प्रभावित किया। करीब एक सो ट्रेने रद्ध हुई थी। कुडमी समुदाय के लोग ट्रेन की पट्रियों पर बेठे थे। इस समुदाय के जादातर लोग जारखण के छोटा नागपुर पठार के रहने वाले हैं। यह इलाका आदिवासियों की बहुत संख्या वाला है। इन आदिवासियों को आरक्षण का लाब मिल रहा है। कुडमी समाज के लोग OBC में आते हैं जिसमें पहले से ही अनेग जातिया हैं जो आर्थिक तथा सामाजिक रूप से बहुत शक्ति साली है। इसमें कुडमी समुदाय को OBC आरक्षण का जादा लाब नहीं मिल पाता है। इसलिए वे अब बार-बार ST लिस्ट में शामिल होने के लिए आदोलन कर रहे हैं। उनक अनुसुची में शामिल किये जाने की भी मांग कर रहे हैं। इन आंदोलन कारियों का कहना है कि ब्रिटिश काल में 1931 की ST की लिस्ट में वे शामिल थे। आजादी के तीन साल बार 1950 तक कुडमी ST के तोर पर ही जाने जाते थे। इनका आरोप है कि 1950 में आई इनकी जाती को ST स निकाल कर OBC में शामिल किया गया। अब ये दोबारा वापिस ST सुची में शामिल होने का अंदोलन कर रहे है। इसी तरह राजस्तान में गुजर समुदाय के करनल किरोडी सिंग बैसला के नेतरत में अंदोलन सुरू करके मांग हुई थी कि उनको अनुसुची ते जन जात ने मोर्चा खोला। उनका कहना है कि यदि गुजरों को ST में शामिल करके आरक्षन लिया गया तो वे विरोध में आंदोलन करेंगे। इसी तरह का आंदोलन मनिपुर में चल रहा है जिसमें पिछले हपते करीब 60 लोग मारे गए। वहां की बहु संचक मेती अबादी के ल नहीं है बलकि उल्टे वोट की राजनिती ने समाज की हर जाती में यह भूक बना डाली है कि जैसे भी हो उनकी जातिये हैसियत और नीचे हो वह गटे और उन्हें आरक्षण मिलें। बहरात यह एपिसोड अब यहां समाप्त बहुत बहुत धन्यवाद। झाली डाली जाती जाउश मिलें तरे उन्हें बल्टेश अवूश धन्यवाद इन्हें सब्सक्राइब आरक्षण टार्मिलें।